इसके बाद आपको पीडियाफ निकलवा लिए पूरा लिखाया बेटर मिल जाएगा रोज करते रहिए और आपको दिखाते हैं और समझाते हैं अगर हम लिखाना शुरू करते हैं तो हो सकता आपका पेपर अगर लाग जाए कहीं तो इसकी पीडियाफ निकलवा के पड़ते रहिए और बाद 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 की बताने का ताम हमारा है तो हम बता रहे थी पवार नसल भी आपको दिखाए दी आपको काली चितकवरी थी काले धब्बे थे और सफेद धब्बे थे तो यह पाई नसले पीली भी चले की पूरन पूरताइसील में पाई आती है तो यह इसका ओर जिए प्लेस है इसमें डाप ब्रीड है भारवाई क्यान कंथा रिखा जाता है इसे क्यान कंथा क्यान कंथा आप देखेंगे तो यह देखिए आपई क्यान कंथा है यह रेखें बांदा की नसल है इस तरीके से अलकी सी मटमेली काली काली सपेश अब देखें इसमें भी आपको कहीं पर अड़र देखने को नहीं मिलेगा कैन तथा में बिल्कुल नील गाये तो इसलिए यह दूग बहुत कम देती है तो यह भारवाही नसले हैं और कहीं कहीं अब देखें पर प्रदेश में पाला भी जाता है इसलिए पाल लियते हैं कि आगर दो चार लीटर दूद की आवस्टता है तो हल्का पुलका जो है चैरा गाम में लिये उसमें चराने के बाद और इसको जो है पाल लिया गया लेकिन यह दाने आने पर ज्यादा जूजा द तो यह विद्धिशारच को देख रहा होंगे में आपको यह दिखाई दे रहा है तो यह दो बाहर भाही नसल होगे इस तरीके की में लगती है कि न हमें बटे था गहां डायी लें ठाप कर देती है और इनसे जो है और भी लेवर लोक मेल गारी से कुछी जोना इधर उतर ले जाना जी है कि क्राया जाता है जी मिल्क प्रोडक्शन के लिए प्रूप से नहीं है तो आप इसके बाद देखेंगे इनी पसुनों को आप देखिए गुंदिल खंड रिजन के एक विसे इस नुदिल खंड बुंड रहे हैं तो इन ही विचारों का तो एन्हीं को कह दिया जाता है अंख भ divide खांड वह बंदील कंडेगी हम विए लुद फले घूमग रहे हुआ है न शाती मेवाती कोषी ने सब्सकंड रिखान म्नंजी श्राइड इन वे इस नशल के नाम है को मेवाती देखने को जो कि देखने को मिल रहा है कि यादा नहीं है मेبرाटी इसी को कहते है कोषी तक देखेंगे अंगोल ये अंगोल ये नशल होती है इसको योदो को द소 करें इसको सबसे छोटा प्रीड का जा सकता है और अंगोल अगर हम देखेंगे तो देखिए कैसी दिखने में होती है बहुत छोटी होती है सबसे नाटी व्रीड इसी की एक आई है उप जाती है अंगोल की ही वैसे तो यह अगर सामान हम देखेंगे तो दिखाई देगी आपको सा प्रिण भाई भाई बाई लुटी जो है तो यह इसी को कहते हैं उपारवाय है तो यह भारवाई है कि अगली देखें कि कि अगड़ी की घाटी जो है आंद प्रदेश में हमने आपको जीएस की क्लास में बताया था कि तो अगा नदी कहां से निकली है महावलेशवर से निकली है कि अगाती कि घाटी कि घाटी आंद पुदेश में कि एक देखेंगे धिलारी भी भारवाई है इस सोलापूर सतारा माराश्ट में इससका जम्मेस्तान मना जाता है निया कटें शोलापूर बिल्वारेश्ट नहीं पर इसका विल्यूजानी एक भी जोड़ाय। दोनों दोनों जगें महारास्त में ध्यासत थी यहां पर पर लिखा हुआ है शब्यूर और यहां साव्जानी पर दिखाएंग उन्ग्रेश्ट है नहीं कि इंडिया ने काउ कि द्याक्तों पहचानी गई याद ध्यार रखिएगा कितनी इंडिया ने काउ कि पहचानी नहीं है तो 27 और वैसे अंडेस्क्रेप्टिव ब्ली तो बहुत साई इनका डेस्क्रेप्शन हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक नसल का लुगा क्राश कुरूशी तो यह आपकी खिल्लारी गाए चलिए यह वाइट कलर होने की वजए से पुड़ा जो है सफेद रंकी गाये तो हम दिखाई देंगी आपको तो हमने आपको बता दिया पर दिखा रहें कि यह कहां पर है क्या है कैसा है तो यह आपकी सारी कि सारी भारवाई नस्में हुई नेलोरी पड़ी, पबार पड़ी, गंगातीरी पड़ी, पैंकठा पड़ी और उसके साथ साथ आपने मेवाती पड़ी, खिलारी पड़ी, अंगूर पड़ी, किस्ना घाटी पड़ी, और किस्ना घाटी के बाद आपने खंगार्यम पड़ी, बहुत सारी आपने भारवाही सबसे जानैं करना है। आंग है वहीं पॉर bit is आप T सबसे जब्वत दिया जाय जाना चैपार जब्सक्राइचुन में ज़ता है। विम्रोण सबसे बहुत कर दिंद समय यहां defaattu, अब्वल पॉर ध्लांका-व्लक स्वेनन सबसे जाना चालग पोणूंप यह सारी कि आपकी यहां यह उत्यार देखेंगे नियुक्त कि मतलब जिसमें बशा की मात्रा बहुत कम होती है जर्सी में 5.3% इसके जादा बीडेशी गायों में बशा होती है 5.3% जो बसा होती है, वो केबल और केबल जो है, जरसी गाय में होती है, इसमें होती है, जरसी गाय में होती है, उससे कम सभी विदेसी गाय में बसा होती है, और बात करें कि सबसे कम किस विदेसी गाय में बसा होगी, तो जो सबसे जादा दूर देंगी, उससी में सबसे कम ब और यह की देखेज आखे आगे अपकी गाय की विदेशी नशलों में बास टॉरस में तो जर्सी इस नशल का मूली श्थान इंगलेंड का जर्सी ड्यूप सम्मूप मारा जाता है चाहँ और इस रस्व का रंग पीला जिस पर सफेद रंग चिकत्पते होते हैं यह भी आपको जर्सी को अगर हम दिखाएं आपको तो इच्छे तरह देखिए जर्सी का यह देखिए है जर्सी बतायदना इसका रंग हलका सब पीला होता है यह देखिए बहुत स्मार्ट गाय रगाई जर्सी बतायदना इसका रंग हलका सब पीला होता है तो पीला रंग लिए हुए यह प्योर जर्सी है इसको जर्सी कहते है अब इसकी कुछ क्रास हो गए है तो जर्सी नहीं है जर्सिंद जैसे है जर्सिंद वो क्रास है इसका जर्सी और लाल सिंदी का जो क्रास है जर्सी सांड का जब लाल सिंदी का इमेर के साथ क्रास हुआ है तो जर्सिंद के दिया गया तो यह प्योर जर्सी नहीं है यह जर्सी आप देख रहे होंगे, टैगिंग इसके कान पर किगए, इसका बीमा आएका, चलिए यह जर्सी हमने देखा दी है, वही देखिए यह आप लेका हुआ पीला है, जिस पर सफेद रंग के चिकत्ते भी हो सकते हैं, कभी तो इसका रंग हलका लाल से बादामी तब होता है, लाल बादामी के भी कुस पस उसके दो है, देखने को मिले हैं, और इसका ओरिजिन प्लेस आफ तो इसके प्रजाती और है वे पूची जा सकती है, ओबरी बलांका वो छाच्छ सो लीटर तक ब्यातकाल में दूद दी है, लेकिन अगर हुलेस्टन क्रिजिन के अब बात करें तो पांच जार से चाहाल लीटर तक दूद दी है, और इसके दूद में बसा की प्रसत मा कि यह आपने भारत में जो है क्रास देखा होगा को करन फ्राइज है क्या है करन फ्राइज जो करन स्विस क्रास आपने देखे हैं जो इस तरीके किये क्यों प्योर व्लेस्टन फ्रीज यह है क्योंतर देखें कितना बड़ा है, उस ग्रीज देखें जो करन फ्राइज और स्षक्रान फ्राइज और व्लेस्टन फ्रीजन में अंतर है, यह इस प्रास ब्रीज है चलिए देख लिए इसी को यह जो है आपकी इस तरीके की होती है इसी की बहुत सारी इसी तरीके की आपको बाइं देखने को इंडिया में जो बिलती है चाहे करन स्विस और चाहे करन फ्राई हो दोनों जो नसले मिलती है और यह आपकी इसका जनमस्थान स्वाट को माना जाता है और यह नसल जो है दुख दुख पादन में यह भी अच्छी नसले 4800 लिटर देती है और इसके तुख में 4-4% के करीबन बसा पाई आती है और इसके सरीक लाल वंग और सफेद रंगे चिकरते होते हैं लाल और सफेद देखिए आयर साइट बीड़े हम बात पर आयर साइट देखेते हैं कैसी होती है कि अच्छी अच्छी और सफेद आयर साइट देखिए और सफेद रंगे चिकरत उपनें case देखिए लाल और सफेद चिकाट दो देखिएतुये अच्छी को तो मने करो में चेमर आजो में ने रहा को माझए रिपला दोम 5 अमिआ रिखेस्ट से पातें कि वांतर के लट तरह से कुh सभाना करते हैं तो जैसा कि इसका नाम पर जाए बूरा और यह पांच परसेंट बूर में फैक होती है और 13.5% परसेंट इसे पाइज आता है दिखांगा नसर को तो जती है सीधे यह बूरे रंकि है अचाएं ऋब्स सब्सक्राइब जाता है Berea 6,000 पा सब्सक्राइब निजिए ब्लस उतना नाम 25 यह ुदरेशंख और 13 क कर दिक हैं? सब्सक्राइब सरание मानाद कर दोए 5,000 लीटर तक रेमेंर स्वायभान थे Mac जी भीन पहली बात तो देशी नसलों ने भारत में दूध देना कर दिया बदूध और अब अभात एफ्यारप्रा नहीं के पहली जादा वाल दूध-धर्बा बायानिकों बिदेसि नसल के लिए भारत के लिए जलवायू के साय भी दसाय भी और उसके इसे में भारत को निवह डिचन्हे में निखिती है भार्ती नसले थाउट्प ग vicinity्ट लीटर तक ़ेती थी तो इसके विए से भार्ती नसले करते तो न सब्सक्राइन को करता जशान अगर हम वहीं क्रास ब्रीट ले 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 लेते हैं तो 20-25 किलोग्राम तक हमारा दूद दे रहे हैं तो दूद कुताज में अंटिमेटी क्या हो गए जाएगी ब्रत ही हो जाएगी और इसका पहला कारिकाम 2020 में हैंडर्सन दौरा बंगरॉर में प्रारम किया गया था तो यह ब अगर इन नसलों को दिखाना चाहे को अविकर धर्स हें दिख्वूर कास बिढ़ा उक्राद्सटिन तो, हमघो सब्षकर नमान को थैसलों को जर्से दाजान सब्काइगrist करन प्राई देखिए यह क्रास है यह देखिए इस तरीके की नसले आपको इंडिया में देखने को मिलती हुँगी यह करन फ्राईज है तो इसी को क्रास ब्रीट के देखा जा रहा है इंडिया में यह देखिए इस तरीके की नसले और अच्छी अगर टेखना चाहिए क्रास बीट है यह लगभब होलेस्टन फ्रीजन की तरीके से ही लग रही है खर रहन करन फ्राइज है तो उसी कितार में जर्सिन की बात करते हैं जर्सिंद एक लान सिंदी कारस है तो उसी कित्या में जर्सि ये से पीली होती थे लगए लाल तो आपकी नसले अगर आप पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे तो आप दूर से ही समझ आगे कौन सी पील है यह देखिए क्रास हो गया जर्सी और पीला पीला क्लास हुगा तो यह हो गई लाल सिंदी कितना बड़ा है देशी से बहुत जादा बड़ा है क्रास जोटिए महले कि यह दाउटन को भाटर गृष्ए धीला यह जली तो कि यह में प्रिकाम पाई आती है इंके प्रोमोजाम की संख्या में पर्टली रहिकं फो ख возмो बारत को भाहे बाहे सों की जन्म इस यह बहारत को भाहे सों की जन्म इस थली का जाता है यानि इस भाइसों का देज है। यह ना समझ लगे आदमी सब हो गए जन्म इस तली है वहिसों के बाद इसके बाद अफरीकन भाहस को स्वाम पफैलो यह दर्दरी भाहस का आ जाता है। बोबालिस आर्मी एक इचा लगता है। इसका प्रोमोजोंन नंबर गारात प्रोमोजों नंबर उप्रिंदिक होता है। पहली मैंन महिमा है मैं। और होता है। सिस्यक्रीश Right Question अगर खता को पते हैं, भी छहां सो बच्चा ना था। गए के सरीर से, तथी तरह इस स्मेटिक शेल्स के दवारा थी लिधा। है तो उसके होतानिहा। यह थी क्लों भैस फ電 स नाम था। बाटर पपेलो आप देख रहे हैं क्या है इसका नाम था जो है बोबालिस आर्नी तू ये जो है भारती भैस तो इतना आपको क्लासिक से आद रहा है जो आगे बात करते हैं पॉर्जीन प्लें सवेखमी शुक्री से मॉर्रा जुए है हिसकayı धी मॉर्रा का क्या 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 म्यक्षर को सकतता है अगे मॉर्रा का क्या क्या इम पुछे तुकुगर से जयुंता है इसकी बिसेस्ता है क्या है कि काला स्या इसका रंग होता है रंग ऐसा होता है काला स्या होता है दूसरा इसके बाड़ी पर सुनहरे बाल होते हैं तीसरे इसके जो है सींग जो होते हैं बूल छले की तरीके सुरूते हैं फिर इसका दुख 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 पारन देखे हैं तो सत बुरे बाल होता है यह इसले को पते हो यह होता है आपको मुर्रा इखा दे़ा है इसका कोई हो है तोड़ नहीं है तो मुर्रा और सूर्टी के बीच की नसल है महसाना सबसे इची नसल है मुर्रा अगर आप देखें के देखिए भाई इसको देखी लेते हैं है तो बड़ा फतर नाव है कि देखने में पिल्कुल आप सौंच जाएं कि हां मुर्रा है यह देखिए इसका भैसा है कि आगे से देखें इसका चेया कि यह देखिए मुर्रा है कि देखिए मुर्रा इसका अच्छा होता है तो यह इस तरीके से मुर्रा भैस आपने देखिए ज्यादा दिखाने के आवस्क्ताने भी नहीं तो इसका पूरा आपको यार्द करना है कि ओडिन का है तरह मुर्त कर सsti लिकारा यह यह जो है चली है इसका धेल जलैकी तरह माने जाता है और This is rain में पूंचा जाता है तो आपको दिखाते हैं भदारी होती है अधिक आधिया विर्ट और यह तो इसका रंग काला नहीं इसके उपर जाएजा टेमप्रिचर का प्रभाव पर्बाव पड़ता है उसके दूर्द में 13% बसा होती है तो बारा सबसे तेरा सव लीटर दुब्दुत पादर होता है तो इसका उर्जिन प्लेस आगरा की बात तैसिल का बदावर छेट माना जाता है और इसमें जो है सबसे ज्यादा फैट पर निटेंट होता है बसावी प्रसत मात्रा सबसे अधिक होती है इतना आपको इसमें का इस नचे पाए कि थ्यादि में सफेट पार में अधिक कुछा ना ने होती है यह एक बात बताया कि प्रोक्सन इसका इस मिल्क बड जब एफचा बतानीं बात वहोता है और 10 परसेंट से कम अब्स्त थाद मीट चेरहता होता है यय। जरती होता है यह एफ ऱलिकम अब से कम नहीं होती है से पैर और पूंच पर सफेद रंग के दब्बे होते हैं यह इसकी प्रमुख विसेष्था है और इसका जर्मिस्तान जो है त्रोच को माना जाता है अब देखें हम आपको दिखा दे रहे हैं कौन सी नस्र नीली राविय और पूंच पर सफेद रंग का पार सहर हम लमसे प्रमुख विसेष्था होती इसकी नस्र के पूंच पर सफेद का दंभड़ा नीली राविय। यह मंदेए फ्रमुख थीज़शान होती है और नीचे पूंच पूंच वाला पूंचा यह सपयद पुछ sesak जासी शि़शान ह हो जाती।ас रह् detecting यह डिए में सप्च कल्यानी, बाडी काली नेरे क्तर नहीं से उप। सब्सक्राइस काके दुपूट के लिया कृजें कृछिए के लिए दोन पासलः ता समझ की लें operate बिकसित होता है अब बताया था ना कि इसक खराब होता है अब लेकिन रिद लेना है जो गल कंबल यह वरृचाई रह तो है सक्तनर तहोग वह संधोसे विखते हों और ग्लकंब भी को छोटी नहीं दिख रहीに जाए होगी गोजराती है दी के मौ्टी बहुत की नशल के दीक हैOS चहरा है और एकिक और एंधोर्प्रावार वंची के बिकोंबने चाहँ,चेया बारी बार कम नशुक्त आजादा यह आपकी जाफ़ाबा और तेरा सो से चोधा सो लीटर प्रतिव्याद का दूस्ता दरिश्टा होता है अब अगली अम वह सबसे अच्छी हमारे साफसे किसान के लिए देखें तो किसान के लिए सबसे अच्छी बैस किनस्वें जिसे नोने कि अब आप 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 कि अब आप कि अब कि अब आप अब अब बता रहें आपको मैं साना देखिए यह सबसे अच्छी क्रास बीड है क्रास बीड का क्रास बीड ही समझने सूर्ती और इसके बीच की नसल है किसके इसके बीच की सूर्ती और मुर्रा अब तो इसका जो सींग होता है वो इस तरीके का होता है और यह कम चारी पर ही जो है अच्छी तरह से रह सकती है तो इसी को कहते हैं मेंसाना भी ठीक है तो मेंसाना की देखिए मेंसाना जो है आपकी समय मेंसाना तरसल क्रास है न तो यह देखिए स्टाइक क्यों होती है मेंसाना हसीय की तरीके के सीम होते हैं यह इसके सिंटम में रहता है और मजोले किसम की भाइस की नसल होती है सबसे अच्छा दूप दूद्पादन भी है और कम चारे दाने पर जो जाते हैं इन शोप दूपक्रास में समय बहुत कम रहता है यहां चार्ण आए के से बिसे का मेंसाना होती है और फमिशन की विद्पादन जूपका दूपक्रास कम रहता है जिला महसाना है और नसल सूखा समय बहुत कम रहता है तो बहुत कम रहता है इसलिए किसकों के लिए सबसे अच्छी किसानों के लिए ये नसल बताई देज़े तो कम चारे में भी पाली आ सकती है बहुत किसानों के लिए पहा जाता है तो इसे बहुत किसानों के लिए तो यह बित्यार्थ हो आज आपका जो है हमने भारभाही गाय की नसले नसले सब्सक्राइब थे इंग सब्सक्राइब छाएं थे खुदिया फॉर्धा उसमें गल्ति यह हो गया है आपने बताया था हमें ध्यान फैसा था उसमें तो पूस है उसमें बता रहा है लाद सिंद्ध है तो इस तरीके से क्रास है उसका उसमें एक होलेज्टन फ्रीजन के जगर ब्राउन सिस्ट करवाते हैं क्लास होगी और अंगले क्लास में तो नेक्स्ट प्लासिफिकेशन पॉल्ट्री का बताएंगे आपको नसलों के पिसे में क्लास में एक्लास में एक्लास में एक्लास में पॉल्ट्री का बता ह। झाल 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 झाल